देखिए, उससे पहले मुझे याद आता है, मैं चेयरमैन सिलेक्टर था दिल्ली का, और उस साल विराट और ईशांत अंडर 19 खेल के आए थे जूनियर world cup. तो उनको दिल्ली की टीम में, ये जो हमारा एक दिल्ली का स्ट्रक्चर है कि अपने खिलाड़ी घुसाने का, तो उन्होंने कहा कि नहीं, इन दोनों को नहीं खिलाएंगे इस साल, अभी छोटे हैं। तो मैंने कहा नहीं, मैं कहा ये दोनों लड़के रेडी हैं, और मेरी लड़ाई हुई और मैंने साइन नहीं की टीम, और अगले दिन उनको मानना पड़ा मेरी बात, और दोनों को ही मैंने दिल्ली से डेब्यू करवाया। तो वो दिन होता है कि आपने बैक किया खिलाड़ी को, पता था कि अच्छा खिलाड़ी, पर यह नहीं पता था कि ये achievement होगी। तो आप देखिए, तो पर्सनली सेटिस्फैक्शन तो है ही, क्योंकि उनके राजकुमार जो उनके कोच है, मेरे बहुत करीबी दोस्त हैं, तो हमने बचपन से 12 साल की उम्र से मेरी एकेडमी के हैं, तो देखा है, और उसके बाद ये achievement जो उनकी हुई है, तो इसलिए पर्सनल हम इसे ग्लोरी मानते हैं, विराट की नहीं, हमारी अपना लगता है कि achievement है। श्रेयस अय्यर जैसा खिलाड़ी एक ऐसी टीम में रहता जहाँ पे रोहित जैसा प्लेयर, विराट जैसा प्लेयर नहीं होता, तो शायद वो ये अचीव ना कर पाता। क्योंकि इनके पास टीम में ग्रेट्स हैं, तो थोड़ी सी तसल्ली है और थोड़ा सा कवर होता है। अगर यही खिलाड़ी एक जीनियस हो ना एक टीम में जिसमें बड़े खिलाड़ी साथ ना हो, तो इतना अचीव नहीं कर पाता, और उसको लगता है कि मैं आउट हो गया, तो वो तसल्ली है कि श्रेयस के बाद सूर्य कुमार यादव है, बड़े बड़े प्लेयर हैं, तो उनको लगता है कि तो अपनी गेम खेल रहे हैं, अभी बैक इंजरी से वापस आए हैं। तो ये भी रोहित की मुझे लगता है कि दाद देने वाली बात है कि अपने प्लेयर्स को बैक करता है, छोड़ता नहीं है, क्योंकि बड़ा प्रेशर था बीच में। KL Rahul को जिस तरह से बैक किया रोहित ने, फिर श्रेयस अय्यर को बैक किया, अभी आउट हुए थे पुल मार के 2 मैच पहले, तो सभी कह रहे थे भाई ये तो गलत शॉट है, ऐसे अगर फास्ट बॉलिंग नहीं खेल सकता तो दूसरे को खिलाओ, पर देखिए किस तरह से उसने बैटिंग की है, क्या स्ट्राइक रेट से बैटिंग की है। चलिए ये तो उनका घर का ग्राउंड है, पर इससे लगता है कि हमारे पास जो तसल्ली है, डेप्थ है बैटिंग की, तो उसी दूसरे टीमें तभी घबरा रही हैं।
सर, टीम इंडिया की मजबूत 9 मैच पहले ही जीत चुकी है और 10वां मैच ये जीत के कगार पर है।
देखिए 11 मैच जीतने वाली मुझे लगता है दोनों बार ऑस्ट्रेलिया रही है, 2000 मुझे लगता है 3 में और 2007 में 11-11 मैच जीते थे, बहुत बड़ी बात है। बाकी पुराने ज़माने में रेन आउट हो गए मैचेस, पर अनबीटन रिकॉर्ड तो रहा है, पर 11 मैचेस जीतना एक बार में वनडे, वो भी world cup में, बहुत बड़ी बात है। तो मुझे लगता है कि अगर 11 मैचेस जीते नहीं है अभी <laughs> अभी तो फाइनल बाकी है, पर मुझे लगता है कि देखिए वीकनेस क्या, गेंदबाजी में आपके पास बेस्ट अटैक है शमी, सिराज और बुमराह। बुमराह नंबर 1 बॉलर है, सिराज ने अभी जो कर रहे हैं, और तीनों टेस्ट बॉलर हैं। मुझे लगता है हमारी जो स्ट्रेंथ है वो है कि हमारी जो लेंथ खिला रहे हैं गेंदबाज, वो रन बचाने के लिए नहीं है, क्योंकि वो सीम अच्छी है, स्विंग अच्छी है, और वो टेस्ट cricket की तरह गेंदबाजी कर रहे हैं, तो अटैकिंग गेंदबाजी कर रहे हैं। तो मुझे लगता है तीनों ही गेंदबाज जब ऐसे मिल जाएं और आप जब अटैक करते हैं तो आप अपनी टीम को जिता रहे हैं और विकेट ले लेते हैं।
सर, हालांकि फाइनल।
देखिए सबसे बड़ा मैदान है दुनिया का, और ऑस्ट्रेलिया मुझे लगता है कि पहुंच जाएगी, मुझे कहना अब जल्दी है, पर ऑस्ट्रेलिया से खतरा है, साउथ अफ्रीका तो हम संभाल लेंगे, पर बड़ा मैच होगा। पर मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलियन टीम में भी अब उनके 2 खिलाड़ी हैं, जैसे अब मैं हाइपोथिकेट कर रहा हूँ कि देखिए क्या होगा, स्टीव स्मिथ ने कुछ नहीं किया अब तक, मिचेल स्टार्क ने भी कुछ नहीं, 2 प्लेयर ऐसे हैं जिनसे मैं डर रहा हूँ कि क्या पता फाइनल के लिए कुछ बचा के ना रखा हो इन्होंने। पर हमारी टीम जो लग रही है वेल ऑयल्ड मशीन लग रही है, तो मुझे लगता है कि लगभग।